दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ओ लेवल का सर्टिफिकेट जो कि हम बहुत देर से वेट कर रहे थे, आज हमारा ओ लेवल का सर्टिफिकेट आ गया है। यानी आप किस तरीके से ओ लेवल का सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे। आप उन स्टेप को देखते रहिए। तो यहाँ पे चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको student dot NIELIT dot G O V dot in website पे जाना है। आपको अगर दिक्कत हो रही है तो ये नीचे हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, आप वहाँ से भी जा सकते हैं। अब ये किस तरीके से डाउनलोड करना है, सबसे पहले डाउनलोड करने के लिए आपको आना है नीचे डाउनलोड सर्टिफिकेट पे कर देना है क्लिक। आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सिलेक्ट टाइप ऑफ सर्टिफिकेट पे क्लिक करना है और इसमें रेगुलर सर्टिफिकेट पे कर देना है क्लिक। आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको कोर्स फॉर सेलेक्ट पे क्लिक करना है और आपको एकदम नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है और ओ लेवल पे क्लिक कर देना है। ओ लेवल क्लिक करने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लेना है। तो चलिए हम रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लिया है। अब आपका जो स्टूडेंट का यानी आपका जो डेट ऑफ बर्थडे होगा इसमें आपको डालना होगा। तो इसका फॉर्मेट आपको नीचे जो स्क्रीन पे दिख रहा होगा यही फॉर्मेट आपको इसके अंदर डालना होगा। तो यहाँ पे हम डेट ऑफ इसमें डाल देते हैं, जैसे कि जो हमारा डेट ऑफ बर्थडे है इसमें हम इंक्लूड कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने डेट ऑफ बर्थडे डाल दिया है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको जो कैप्चा इमेज है इसको फिल करना है। ये देखिए सारे कैप्चा इमेज आपके कैपिटल लेटर में है। तो यहाँ पे हम कैप्चा कोड डाल देते हैं एल जेड। आपका जो कैप्चा कोड होगा आप वही डालिएगा, क्योंकि कैप्चा कोड बहुत लोग गलत डाल देते हैं। उसके बाद आपको सबमिट पे कर देना है क्लिक। आप जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे और हल्का सा स्क्रॉल कर कर नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए दे रहा है your ten digit mobile number. आपको इसमें अपना मोबाइल नंबर कोई भी डाल देना है जिस पे ओटीपी जाए। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, मोबाइल नंबर इंटर कर लेते हैं। तो यहाँ से देखिए हमने मोबाइल नंबर इंटर कर लिया। बस आपको क्या करना है कि सेंड एसएमएस पे जैसे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगी। तो यहाँ पे हम सेंड ईमेल पे करते हैं और देखिए यहाँ पे जैसे हमने किया तो यहाँ पे दे रहा है invalid captcha code please try again later, यानी बता रहा है कि आपको सेंड करने से पहले आपको एक कैप्चा कोड इसमें भरना होगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, कैप्चा कोड यहाँ से फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम कैप्चा कोड फिल कर लिए। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे इजी तरीके से सेंड एसएमएस पे क्लिक कर देना है। आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ओटीपी आपके मोबाइल पे सेंड हो गई है। ओके करते हैं, आपको नीचे आना है और जो आपके मोबाइल पे ओटीपी गई होगी आपको ओटीपी फिल कर देना है। तो आपको नाइलेट कर कर गया होगा तो यहाँ पे हम ओटीपी डाल लेते हैं। जैसा कि हमारे मोबाइल में ओटीपी आ गई है, यहाँ से हम डाल लेते हैं ओटीपी।
आप भी जो यूज करना चाहते हैं ओटीपी आपके जो है यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम कंप्लीट ओटीपी डाल लिए हैं। अब आपको क्या करना है कि बस यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया है चेंज हो गया है, आपको फिर से एक बार कैप्चा कोड को यहाँ पे इंटर करना होगा। तो यहाँ पे हम इंटर कर लेते हैं और उसके बाद इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि बस आपको सबमिट पे कर देना है क्लिक। आप जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपका इजी तरीके से सर्टिफिकेट यहाँ पे डाउनलोड होकर आ जाएगा। बस आपको डाउनलोड सर्टिफिकेट पे कर देना है क्लिक। आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो पीडीएफ होगा बहुत ही इजी तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आप इसको जहाँ पे भी सेव करना चाहते हैं आप सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डेस्कटॉप पे सेव कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा डाउनलोड हो गया है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि डाउनलोड होने के बाद हमारा सर्टिफिकेट दिखेगा कैसा, ये चीज़ आपको दिखाते हैं। ओपन कर कर आपको दिखाते हैं। तो जब आप उसको ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से सर्टिफिकेट दिखेगा। यहाँ पे दो पेज लिखेंगे तो आपका ये मेन वाला पेज होगा। तो इस तरीके से आप इजी तरीके से सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही है डाउनलोड करने में तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। तब तक के लिए मिलते हैं किसी नए वीडियो पे और नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए जय हिंद।